स्वागत है आप सभी का मेरा चैनल पर और जैसा कि मेरा रिक्वेस्ट है अभी हमने एक प्लेलिस्ट को अलग कर दिया है यह क्लास 8 का अलग हमने बना दिया है और चलिए अब सुरू करते हैं एक शली क्लास 8 का है और यह बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेस्टन है यह आपको लाइफ टाइम यूज होगा यह आप इसी भी तरह के जो कंपिडिशन में भी जाएंगे तो इस तरह का क्वेस्टन जरूर मिलेगा है तो इसको बारी की से समझ कि 12 candle के जो कोश्ट पराइस है वह आपको 15 केंडर की जो सेलिंग फ्राइस है उसके बराएबर है तो इस इस्थितिमें आपको लॉस या फिर गेन का percent निकालना है और सकतर आपको डाइर e綠 लॉस परसेंट भी दिया हो तो बहतर है नहीं तो आपको खुद भी खुद तो इस स्थिति में आप यहां पर देखेंगे बहुत बार आपका question जो बना हुआ है उसमें आप देखते होंगे कभी 12 candles का CP लेकर चलता है कभी 15 के ले चलता है तो आपको मैं इसके tricks बता दे रहा हूँ है कि आप जब भी इस तरह से आप रहे question तो आप क्या करेंगे यह जो द देखते होंगे यह 12 एंड यह 15 तो जैदी आप करेंगे तो देखें 3,4 और 12,3,5 तो 5,4,20,3 कितना आगे आपका यह 60 तो आप मान कर जलेंगे कि आप जो है क्या कियेंगे आप 60 आइटम्स या 60 candles यहाँ पर्चेस करेंगे और 60 candles को यह आप बेचेंगे उसे में क्या होता है कि 12 कर लेता है कभी 15 कर लेता है तो आपको डाउट होता है तो यहाँ पर हम मान के चलेंगे हम लोग 60 candles और सबका प्रइस आप रूपी 1 मान ले चाहे एक्स मान ले तो लिखेंगे यहाँ पर लेट कोई पर्चेस कोई पर्चेस 16 केंडल्स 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 4 रूपीज 60 आपने 60 केंडल्स 60 में खरीदा इसका मतलब एक केंडल का कोस्ट प्राइस आपका क्या हो गया 1 रूपी हो गया देट इज आप लिखेंगे देट इज CP आफ 60 केंडल्स इस इक्वल टू आपका कितना है 60 यह आपने मान लिया अब यहाँ पर देखिए यह 12 और 15 से हमारे जादा मतलब नहीं है आपने 60 केंडल्स 60 में खरीदा अब हम लोग देखेंगे कि 60 केंडल्स को हम लोग कितना में बेचेंगे तो देखिए यह 15 केंडल्स को हम बेच रहें कितना में बेचेंगे तो जितना में हम 12 को खरीदे थे तो यहाँ 60 को हमने 60 में खरीदा इसका मतलब हम लोग 12 को कितना में खरीदा 12 में खरीदा तो यह CP of 12 यह SP of 15 मतलब 15 को क्या करेंगे हम लोग जदी 15 को जब हम बेचेंगे तो हमको कितना मिलेगा यहाँ पर 12 रुपीज मिलेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे since SP of 15 candles यहाँ को समझ लेंगे इस आपका रुपीज कितना होगा देखिए SP of 15 candles is equal to CP of 12 तो CP of 12 कितना होगा? CP of 60 is 60 therefore CP of 12 is 12 that is SP of 15 is रुपीज यह 12 therefore आप यहाँ लिखेंगे SP of 1 candle यहाँ आपको कितना है? 60 का निकालना है यह आपका होगा 12 by 15 therefore आपको कितना बेचना है? चुकि आपने खरिदा है 60 तो आपको 60 को बेचना है यह आपका आजायेगा कितना? 12 by 15 that into 60 आप यहाँ पर करेंगे that is रुपीज आपको आगया 48 आप यहाँ पर देखेंगा यहाँ CP of 60 कितना था आपका? 60 रुपीज था और SP of 60 कितना आगया? 48 आया तो यह आप चुकि ज्यादा मखरिद के कम में बेच रहे है इसका मतलब आपका लॉस होगा therefore यहाँ पर होगा loss is equal to आपका रुपीज 60 minus 48 that is कितना आपका? 12 यह आया therefore आप लिखेंगे loss percent that is loss percent that is equal to क्या होता है? loss percent या gain percent जब भी निकालना होगा loss by CP into 100 gain रहेगा तो gain by CP into 100 यहाँ loss आपका कितना है? 12 CP हमने कितना लिया था? 60 आइटेम को लेके चला था तो 60 होगा CP 60 रुपीज यहाँ पर into आपका one hundred आप इसको करेंगे 12 one, 12 five are and five one, five twenty are यह आपका आएगा 20 percent answer यह आपका final हो जाएगा तो मेरे खाल से इसमें आपको कोई doubt नहीं होना चाहिए मैं और एक question लेके चला हूँ इसमें मैं तीन question रहेगा तीनो question अलग अलग बनेगा आप इसको समझ लेंगे तो देखिए यह हमारा second question है और यह थोड़ा सब बड़ा हो जाएगा आपका देखिए हम पर है question the selling price of 16 water bottles is equal to the cost price of 17 water bottles find the gain or loss percent यहाँ पर देखिए selling price of 16 और cost price of 17 दोनों equal है तो आपको इसमें जो है सो क्या निकालना है gain or loss percent जैसे कि हमने देखिए question में हमें सा doubt होता है कि इसमें 16 लेके चले कि 17 लेके चले तो इसलिए हमने एक इसका conclusion निकाला एक shot का trick तो आपको क्या करना है यह दोनों का LCM ले लेना है 16 और 17 का चुकि देखिए यह prime number है यह दोनों का जो आपका LCM आएगा उसीदे 16 इंटू 17 ही रहेगा multiply करना चाहते हैं तो multiply करेंगे नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं तो देखिए हमने यह मानना है कि वो जो है total quantity हमको एतना खरिदना है और इतना ही हमें बेचना है मतलब इतने को purchase करना है quantity और इतने को बेचना है यह हमें सा याद रखेंगे चुकि उसी के लाफडा राता है हमें सा परसानी होती है कि 16 लेके चलें कि 17 लेके चलें इसलिए दोनों का LCM लेके हम लोग चलते हैं तो हम लोग यह मानन लेंगे कि let CP of 1 equal to 1 हो गया इसमें चुकि इतना कही इतना रुपी से इसलिए CP of 1 equal to अब देखेंगे देखिए यह CP हमने इतना लिया अब क्या करना इसको आपको बेचना है यह CP आपको मालूम हो गया अब आपको क्या करना है बेचना है इतना ही quantity को जब आप देखेंगे आपे आप जब 16 को बेचते हैं तो आपको कितना मिलेगा 17 के CP के बराबर तो यहाँ 17 का CP कितना होगा 17 का CP हो जाएगा 17 रुपी चुकि 1 is to 1 यहाँ पर है तो 17 का 17 होगा यह आपका CP होगा 17 का तो यही हो जाएगा 16 का SP याने 16 का जो है SP जो होगा वो कितना हो जाएगा 17 के बराबर हो जाएगा तो लिखेंगे therefore यहाँ पर लिखेंगे selling price of कितना यह 16 equal to आपका होगा rupees 17 यहाँ लिखेंगे therefore selling price of आपका कितना इतना चुकि इतना आपने खरीदा है तो इतने का आपको आपका क्या आगया selling price आया इतने आइटेम का यह देखेंगे सेपी है इतने आइटेम का कितना है 16 into 17 अब आप यहाँ पर दोनों को देखेंगे यह 16 into 16 17 है यह 17 into 17 है यह double multiply होगा तो यह जाहिर है यह क्या होगा आपका greater than this होगा यानि यह जो selling price क्या हैगा आपका अधिक आएगा तो जब अधिक आएगा तो क्या होगा आपको profit होगा therefore आप लिखेंगे profit equal to आपका क्या होगा SP minus CP that is आपका होगा 17 into 17 minus 16 into 17 इसको आप कुछ नहीं करना है 17 दोनों में common ले लेंगे यह होगा 17 minus 16 that is आपका कितना होगा 17 into यहापको कितना बच जाएगा आपको 17 हमने common ले लिए एक बचा 17 यहाप 16, 17 minus 16 यह बच गया 1 that is 17 into 1 that is रूपी 17 तो आपको जो है से यह profit हुआ कितना में आपका इतना जो cost price में इसमें आपको इतना profit हुआ तो इसलिए आप क्या लिखेंगे profit percent तो profit percent क्या होगा आपको profit by CP into 100 profit आपको कितना है 17 CP कितना है आपका 16 into 17 into 100 17, 17 cancel 4, 4 and 4, 25 that is 4, 6 24 that is 1 by 4 percent यह आपका होगया answer तो आप जब भी इस चीज़ को बनाएंगे तो इस चीज़ को आप देख लेंगे तो इसमें इसी चीज़ का confusion होता है कि कितना सा quantity हम खर दें और कितना सा हम बेचें एक question और इसमें लेके चलेंगे हम लोग ताकि आपका कोई confusion नहीं रहे question और हम लोग लेके चल रहे है यह question third है एक ही तरह का तीनों मिलागे आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा आप यहां पर देखिए यहां पर आपका the CP of 10X is equal to the selling price of 8X find the gain or loss percent यहां देखिए 10X and 8X आप LCM ले लेंगे और उतना quantity आपको purchase करना है और उतना ही quantity आपको sell कर देना है आप लेके चलेंगे 25 and 24 अब वह चोटा नहीं होगा यह आपका हो गया 40 तो आपको क्या करना है 40X को खरिदना है और 40X को आपको बेच देना है और हम लोग मान लेंगे CP let the CP of 40X is equal to rupees 40 मतलब 1 का 1 हो गया सीधी बात है 40X is 40 अब इतना तो आपका CP निकल गया अब आपको क्या निकलना है इसका selling price तो selling price देखिए selling price of 8X is equal to CP of 10X अब CP of 10X कितना हो गया 1 चुकि 40 का 40 है इसका मतलब 1 का 1 है तो 10 का कितना हो गया CP आपका 10 हो गया यह 10 CP हो गया 10X का 10X का लेकिन यह क्या बोला selling price of 8X का भी उतना ही होगा याने SP of 8X कितना हो गया 10 हो गया यहां लिखेंगे scene से SP of 8 X is equal to आपका आगया 10 यहां पर आपको क्या करना है आपको यह 40 खरीदना है और 40 ही बेचना है तो 40 अपने खरीदा 40 में आप 8X का SP होगा इतना तो हम लोग यहां पर देखेंगे selling price of 40 का कितना होगा तो Unitary method में 1 का निकालेंगे that is 10 by 8 और इसी में जब आप निकालेंगे आप कितना 40 X तो यह 40 X के निकालेंगे तो 10 by 8 into 40 इसको आप यह cancel कर देंगे that is आपका आगया रुपी 50 यहां पर देख लिजिए आप आपने यहां पर खरीदा था 40 X को 40 में आप 40 X को आप sell कर रहें कितना में 50 में और आप profit जो है तो क्या निकालेंगे profit percent निकालेंगे profit by CP into 100 profit आपका 10 CP 40 को निकाला था 40 में CP into 100 यह 0, यह 0 यह 2, 2 and 250 आप करेंगे तो 25 और यह 25 percent answer यह आपका final answer होता है तो जब इस तरह का question होगा आपको यहीं पर confusion नहीं लेना है आपको क्या करना है वह दुनों का LCM लेकर के उतना quantity को आप purchase कर लेंगे उतना quantity को आप sell कर लेंगे तो मेरे खाल से question आपको समझ माया होगा Thank you so much कर दो कर दो आपको समझ